नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो पे। तो बल्कि जो आज का वीडियो होने वाला है GTA 5 lite के ऊपर होने वाला है। अब कुछ लोग बोले कि भैया GTA 5 lite क्या है, क्या है, क्या हम लाइट वर्जन में मल्टीप्लेयर खेल सकते हैं? भाई क्या RELEASE DATE है लाइट का, कहाँ से डाउनलोड करना है, क्या सिस्टम रिक्वायरमेंट है? तो रुको भैया, सब्र करो, सब मिलेगा। तो इस वीडियो पे मैं आपको पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि GTA 5 lite कब रिलीज होगा, क्या सिस्टम रिक्वायरमेंट है एंड कहाँ से आपको डाउनलोड करना है। रेट पे अगर मेरे से कोई पूछता है कि भैया बेस्ट ओपन वर्ल्ड गेम बताओ, तो भैया मैं सजेस्ट करूंगा GTA 5। बट यहाँ पर एक इशू ये आता है कि GTA 5 हर किसी के पीसी या लैपटॉप पे तो चलता नहीं है भैया। सही बात है, रीज़न काफ़ी सारे हो जाते हैं। पहला रीज़न तो ये रहता है कि भैया गेम का जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है भैया हमारे लो एंड पीसी से तो मैच होता नहीं है। दूसरी बात, चल तो जाता है लेकिन इतना लैग करता है, मतलब इतना अपने को ग्राफिक्स क्वालिटी डल करना रहता है कि भैया अपन मतलब कुछ दिखता ही नहीं है, ठीक है। तीसरी बात आता है कि भैया गेम का SIZE काफ़ी बड़ा रहता है। कुछ लोग क्या रहते हैं कि जिनके पास वाईफाई नहीं है, जिनके पास जो डेटा यूजेस है वो डाउनलोड नहीं कर पाते। तो भैया काफ़ी सारे यार लिस्ट लंबा, बहुत लंबा चौड़ा है। बट टू LEVITATION 4D, क्योंकि यार इस लाइट वर्जन के क्रिएटर वही है, तो उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बल्कि GTA 5 lite की बात करें तो GTA 5 lite एक ओरिजिनल वर्जन का डाउनग्रेडेड वर्जन है। इसलिए आप बोल सकते हैं कि GTA 5 के जो लाइट के जो ग्राफिक्स है डाउनग्रेड किया गया है। जैसे फॉर एग्जांपल ग्राफिक्स को डाउनग्रेड किया, क्वालिटी को थोड़ा लो किया गया है, टेक्सचर क्वालिटी को थोड़ा लो किया गया है एंड काफ़ी और भी सारे यहाँ पर आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। से आप इस GTA 5 lite को अपने लो एंड पीसी या लैपटॉप पे काफ़ी आसानी तरीका से प्ले कर सकते हैं। बात भी आपके मन में ये रहेगा कि भैया गेम का SIZE तो यार सत्तर अस्सी जी बी होगा, बट यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं कि भैया ये गेम अप्रॉक्स आपको चालीस जी बी के आसपास देखने को मिल जाता है। तो भैया कहाँ एक सौ बीस जी बी और कहाँ यार चालीस जी बी, तो काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। मैं आपको वो सभी चीज़ देखने को मिलेंगे जो आपको ओरिजिनल GTA 5 में देखने को मिल जाते हैं। बट बेसिकली यहाँ पर आप जो अपना फर्स्ट मिशन देखने को मिलता है, ब्लॉग वाला मिशन रहता है, उसे यहाँ पर स्किप किया गया है क्योंकि बेसिकली उसमें कुछ ऐसा इशू आ रहा है, गेम क्रैश हो रहा था, मिशन को यहाँ पर आपको स्किप कर दिया गया। बाकी यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट जितने भी मिशन है वो सभी यहाँ पर आपको देखने फाइव लाइट का ग्राफिक्स है उसे तीन वर्जन में यहाँ पर आपको डिफाइन किया गया है। पहला निकल के आता है उस, उसका नाम है नेटिव, जो दूसरा वर्जन निकल के आता है उसका नाम है शैडो, थर्ड वर्जन निकल के आता है दोस्तों उसका नाम है लाइटर। यहाँ पर तीन वर्जन ग्राफिक्स का देखने को मिल रहा है। तो भैया देखो, अब अपने पास जो लो एंड पीसी है उसमें भी अपने को तीन कैटेगरी में डिवाइडेड है। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन वर्जन मिल रहा है ग्राफिक्स क्वालिटी का। अब कुछ के मन में ये सवाल रहेगा भैया तीन वर्जन क्यों, अब भैया हमारे पास लो एंड पीसी है तो भैया हम तो सीधा एक ही वर्जन दे दो। तो भैया यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जैसे अगर आपके पास लो एंड पीसी है तो भैया तीन कैटेगरी में इस ग्राफिक्स वर्जन को डिवाइड किया गया है। देखो यार जो नेटिव वर्जन है उसके ग्राफिक्स क्वालिटी काफी इनहेंस है, काफी ओपी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। बल्कि जो शेडोड वर्जन है उसमें आपको ग्राफिक्स क्वालिटी मीडियम देखने को मिलता है। एंड बल्कि जो लास्ट एंड थर्ड वर्जन निकल के आता है लाइटर वर्जन, उसमें आपको ग्राफिक्स क्वालिटी थोड़ा लो देखने को मिलता है। यहाँ पर मैं जैसे कि आपको प्रीवियस टॉपिक में जैसे यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे कि भैया तीन ग्राफिक्स वर्जन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, तो भैया तीन कैटेगरी का सिस्टम रिक्वायरमेंट यहाँ पर पीसी पे डिवाइड किया गया है, तो तीनों का अलग अलग सिस्टम रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पर मैं आपको वन बाई वन तीनों का सिस्टम रिक्वायरमेंट यहाँ पर मैं रिवील कर देता हूँ। नेटिव प्रीसेट, तो भैया रैम की बात करें तो फोर जी बी का रैम होना चाहिए। सी पी यू की बात करें तो इंटेल आई थ्री में गेम आराम से चल जाएगा दो कोर का। एंड जी पी यू की बात करें तो इंटेल एच डी फाइव थर्टी में ये आराम से चल जाएगा। और स्पेस आपके पास फोर्टी फोर जी बी के आसपास खाली होना चाहिए इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। हमें शैडो प्रीसेट, तो वेल उसका भी सिस्टम रिक्वायरमेंट फोर जी बी होना चाहिए। सी पी यू की बात करें तो भैया Intel i three six six hundred six U होना चाहिए। एंड जी पी यू की बात करें इंटेल एच डी फाइव ट्वेंटी में ये आराम से चल जाएगा। इसकी बात करें तो फोर्टी फोर जी बी के आसपास स्पेस खाली होना चाहिए आपकी पीसी या लैपटॉप पे। तो वेल जो हमारा थर्ड वर्जन निकल के आता लाइटर प्रीसेट, तो भैया उसका सिस्टम रिक्वायरमेंट यहाँ पर मैं रिवील कर देना चाहता हूँ। रैम की बात करें तो फोर जी बी होना चाहिए। सी पी यू की बात करें तो Intel i three three one one zero M होना चाहिए टू कोर का। सी पी यू की बात करें तो इंटेल एच डी ग्राफिक्स आपके पास होना चाहिए आपके पीसी या लैपटॉप पे। स्पेस की बात करें तो फोर्टी फोर जी बी के आसपास स्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। तो बल्कि अब काफ़ी सारे लोग में मन में ये रहेगा कि भैया क्या हम इसे मल्टीप्लेयर खेल सकते हैं, तो यहाँ पर जवाब है नहीं, आप GTA 5 lite को मल्टीप्लेयर नहीं खेल सकते। सेवन फरवरी को ये गेम रिलीज होने वाला है तो पीसी या लैपटॉप पे। अब तीसरी बात, अब लास्ट टॉपिक पे अपन आते हैं कि भैया डाउनलोड कहाँ से करना है। तो भैया कहीं और नहीं जाना, LEVITATION_4D के यूट्यूब चैनल पे आपको जाना है। एक्सपेक्टेशन नहीं था कि भैया अपन फोर जी बी रैम में और इतने कम सिस्टम रिक्वायरमेंट में अपने पीसी में ये गेम इस हिसाब से खेल पाएंगे। तो वेल गाइस यही था आज की वीडियो पे कि भैया GTA 5 LITE version आने वाला है हम पीसी गेमर्स के लिए आज की वीडियो पे। आई होप दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो एंड अपने प्यारे रसगुल्ले दोस्तों के साथ जरूर शेयर करो। मिलता हूँ एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना और अपने परिवार का ख्याल रखना और जय हिंद जय भारत।